जय जोहार संगवारी हो, मैं हूं बबीता। CHHATTISGARH DARSHAN देखैया हमर जम्मो दर्शक मन के स्वागत हवे। संगवारी हो, सबले पहली तो मैं हा आप जम्मो झल्ला नवा बछर के गाड़ा गाड़ा बधाई देवत हव, काबर कि आज ले ही हमन हा अंग्रेजी कैलेंडर के बछर 2022 ले बछर 2023 में प्रवेश करत हन। ये बीते बछर हा हमन ला जिंदगी के कई सीख दे के नवा बछर में ले जाथे। ता ये नवा बछर हा आप सबो के जिंदगी में नवा चाह, नवा उत्साह, उमंग के संगे में ही खुशहाली लेके आवे, यही कामना करत हुए छत्तीसगढ़ दर्शन के आज के अंक में देखबो। वीर बाल दिवस के मौका में राज्यपाल अनुसुईया उइके हा चार झिन साहसी लइका मन ला करिन सम्मानित। प्रदेश भर में सिख समुदाय के दसवां गुरु गुरु गोविंद सिंह के प्रकाश पर्व ला बड़ हर्षोल्लास के संग में मनाए गइस। दुर्ग जिला के किसान मन हा सौर सुजला योजना के लाभ लेके करत हवे खेती किसानी। प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि परियोजना ले ग्रामीण क्षेत्र के लोगन मन ला मिलत हवे सस्ता दर में गुणवत्तापूर्ण दवाई। और कोरिया के मनेन्द्रगढ़ में बनी एशिया के सबले बड़े फासिल पार्क। छत्तीसगढ़ में सिविल सोसाइटी कोती ले वीर बाल दिवस कार्यक्रम के आयोजन ला राखे गे रहिस हे, जौन में राज्यपाल सुश्री अनुसुईया उइके हा चार झिन साहसी बालक बालिका मन ला सम्मानित करिन हे और ओमन ला स्वेच्छा अनुदान मतले आर्थिक सहायता राशि दे के गोठ ला घलो कहिन हे। ये कार्यक्रम के उद्देश्य रहिस कि साहसी लइका मन ला प्रोत्साहन मिलाए। राज्यपाल अनुसुईया उइके हा राजभवन में वीर बाल दिवस के मौका में प्रदेश के साहसी वीर बालक और बालिका मन ला सम्मानित करिन हे। यही मौका में राज्यपाल हा चार झिन बहादुर बालक बालिका मन ला स्वेच्छा अनुदान मतले आर्थिक सहायता राशि प्रदान करे के गोठ ला घलो करिन हे। उहें छत्तीसगढ़ सिविल सोसाइटी कोती ले वीर बाल दिवस कार्यक्रम के आयोजन ला राजभवन में राखी गे रहिन हे। यही मौका में राज्यपाल ह कहिन कि सिख समुदाय के गौरवमय इतिहास ले अवैया पीढ़ी ला बताए बर और यही ला जाना यही उद्देश्य ला लेके वीर बाल दिवस के पहल ला करे रहिन हे। ये लइका मन ह मुसीबत के बेरा म अपन परिजन और संगी मन के मदद करके अपन शौर्य के प्रदर्शन ला करे रहिन और कहिन कि लइका मन के वीरता के कारज ला सदा प्रोत्साहन मिलना चाहिए। राज्यपाल ह लइका मन के साहसी कारज के बड़ सराहना करिन और चारों झन लइका मन ला सम्मानित करिन हे। जौन म रायपुर के टिकरापारा के उन्नति शर्मा ला, दुर्ग के दुर्गेश सोनकर ला, बेमेतरा के सीताराम यादव ला और भानुप्रतापपुर ले जम्बावती भुआरे ला सम्मानित करिन हे। सिख समुदाय के दसवां गुरु गुरु गोविंद जी के प्रकाश पर्व ला बड़ धूमधाम के संग में मनाए गिस और एक तहत में शोभा यात्रा, लंगर, शबद कीर्तन और गुरुवाणी गायन के घलोक आयोजन ला राखे रहिन हे। ये शोभा यात्रा ला जगह जगह में स्वागत करके शोभा यात्रा में लोगन मन हा शामिल घलो होइन हे। देश भर में सिख समुदाय के दसवां गुरु गुरु गोविंद सिंह के प्रकाश पर्व ला बड़ हर्षोल्लास के संग में मनाए गिस हवे। यही मौका में राजनांदगांव में शोभा यात्रा निकाले गे रहिन।
पंच प्यारा मन के अगुवाई में निकाले ये शोभा यात्रा के जगह जगह में स्वागत करे गिस और शबद कीर्तन और गुरुवाणी के गायन ह घलो होइसे और संगे में ही रोमांचक करतब घलो दिखाई गिसे। उहें शोभा यात्रा के स्वागत करे बर पहुंचे महापौर हेमा देशमुख ह घलोक शोभा यात्रा में भाग लीन हवे। गुरु गोविंद सिंह के अनुयायी कुलबीर सिंह छाबड़ा ह ये दिन के महत्व के बारे में बताइन। प्रदेश के दूसर जिला मन में घलोक गुरु गोविंद सिंह के प्रकाश पर्व के मौका में गुरुद्वारा मन में लंगर के संगे में ही विशेष कीर्तन करेगी सवे।
आज गुरु गोविंद सिंह जी जो हमारे दसवें गुरु थे, उनकी जयंती पे आज शोभा यात्रा गुरुद्वारे से सिख समाज द्वारा निकाली गई है और हम लोग यहाँ पर समस्त कांग्रेस जन और हमारे वार्ड नंबर 25 के सभी युवा साथी, सभी लोगों ने मिल के यहाँ पर स्वागत किया है। इसके साथ साथ में स्टील मैन जो है वो भी एक विभूति है हमारे समाज की, उनका भी हमने यहाँ पर सम्मान किया है।
केंद्र सरकार और राज्य सरकार ह ग्रामीण इलाका मन में सड़क, पानी जैसे बुनियादी सुविधा मन ला उपलब्ध कराए के दिशा में प्राथमिकता ले कारज करत हे और एकरे तहत में सौर सुजला योजना ह घलोक चलत हवे। ए योजना ले ग्रामीण क्षेत्र मन में जिंदगी ला सहज बनाए के दिशा में कारज करत हे और प्रदेश में घलोक ये योजना ला सफलतापूर्वक चलाए जात हे। दुर्ग जिला के 200 ले ज्यादा गांव मन में सौर सुजला योजना ले गांव मन में क्रांति आए हवे और ये गांव ह सोलर लाइट लगे ले जगमगावत हे। और ये गांव के ग्रामीण मन ह बताइन हवे कि हाईमास्ट के लग जाए ले न सिर्फ आए जाए में सुविधा होवत हे बल्कि रथिया तक गांव में अपन दिनचर्या ला सहजता ले पूरा कर पावत हन।
यह लाइट सौर ऊर्जा वाला है, सात आठ महीने पहले लगा हुआ है। यहाँ काफ़ी अंधेरा रहता था पहले, तो हम लोग को बहुत ही दिक्कत होता था।
क्या दिक्कत है?
अन्य खेल खेलने में और कुछ चीज़ों में हमें असुविधा होती थी, तो आने जाने में भी हमें बहुत परेशानी होती थी। तो यह लाइट लगने से हमें बहुत ही अच्छा लग रहा है और यहाँ आसपास के वातावरण भी अच्छा रह रहे हैं अभी।
पहले तो परेशानी ये थी कि रोड पर चलने में बहुत दिक्कत होती थी क्योंकि अंधेरा बहुत ज़्यादा था और मैदान में नाइट के टाइम में कोई नहीं दिखता था। बात ये है कि अंधेरा सांप बिच्छू यहाँ पर आ आते जाते थे। अब लाइट लगने के बाद यहाँ पर लोग आसानी से जाते हैं और इसमें किसी को किसी प्रकार की समस्या नहीं होती है और ये लाइट सोलर पैनल है और सूर्य के प्रकाश की ओर से जलता है।
ए योजना के माध्यम ले सिंचाई सुविधा में घलोक विस्तार होए हवे। सोलर संयंत्र और सोलर पंप के सेती अब किसान मन ह बारिश और बिजली ऊपर निर्भर नहीं है।
सौर ऊर्जा का पानी तालाब में अभी जा रहा है और <clears throat> सूखा हो जाता था मतलब गर्मी में, वो अब पूरा भर गया है तालाब है। इसके बाद हमारा खेत में जा रहा है, हमको एकर से फ़ायदा मिल गया है भाई।
और फ़ायदा फ़ायदा है। अब तो गर्मी में सूख रहा था, अब नहीं सुखा रहा है तालाब।
यहाँ पहले लाइन का भी प्रॉब्लम था, अभी भी शाम को पाँच बजे के बाद लाइन नहीं रहता है। तो अभी जब से आठ महीना से मेरे यहाँ सोलर पंप लगा है, जो कि अच्छा पानी देख ही पा रहे हैं आप कि अच्छा पानी अब दे रहा है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है और सुविधा बिजली बिल भी की भी बचत हो रही है और पानी की सिंचाई भी अच्छी हो रही है।
वहीं जिला के मुख्य कार्यपालन अधिकारी अश्वनी देवांगन ह दूरदर्शन ले गोठबात में बताइन कि जिला में सौर सुजला योजना के तहत में कृषि क्षेत्र में बड़े परियोजना चलाए जात हवे। संगे म ही जिला में सोलर एनर्जी पार्क ह घलोक स्थापित हवे।
जिले में तीन तरह के अलग अलग कार्य हो रहे हैं। पहला सिंचाई के क्षेत्र में पांच बड़ी योजनाओं का हम लोगों ने अब तक प्रारंभ करा लिए हैं, जिसमें बोरेंदा और ठाकुरटोला मैक्सिमम है, जिसमें सौ से अधिक हेक्टेयर क्षेत्र में हम लोग सिंचाई की व्यवस्था कर पा रहे हैं। दूसरा, हम अगर लाइट के क्षेत्र में देखें तो 300 से अधिक सोलर लाइट यहाँ पे पूरे ज़िले में लगाए जा चुके हैं, जिससे ग्राम पंचायतों में बिजली बिल की जो एक बड़ा फाइनेंशियल बजट होता था वो उसमें खर्च होता था, उससे बचत हो रही है। साथ साथ हम लोग ग्राम पंचायतों में रोशनी की व्यवस्था कर पा रहे हैं। तीसरा अगर देखा जाए तो अभी देमार और पंदर में हमारा सोलर एनर्जी पार्क तैयार हो रहा है। निश्चित तौर पे उसके तैयार होने के बाद न सिर्फ लोगों को यह पता चलेगा कि सोलर एनर्जी किस तरह से काम करती है, बल्कि शैक्षणिक स्तर पे स्कूल और कॉलेजों के बच्चों को भी इससे सीखने और आगे बढ़ने का मौका मिलेगा।
आप मन ला बता दें कि जिला के ग्राम दैमार और पदर में ऊर्जा पार्क के कारज ह भी चालू हवे। जांजगीर चांपा जिला में प्रधानमंत्री भारतीय जनौषधि परियोजना के फायदा ला ग्रामीण मन ह लेवत हे। एखर तहत म जगह जगह म जनौषधि केंद्र ले लोगन मन ला सस्ता दर म दवाई उपलब्ध करवाए जाथे, जेखर ले लोगन मन ला गुणवत्तापूर्ण दवाई के संगे म ही कम दर म दवाई ह मिलत हे। प्रधानमंत्री भारतीय जनौषधि परियोजना ह जांजगीर चांपा जिला म बढ़िया चलत हवे। जांजगीर के जिला अस्पताल म संचालित जन औषधि केंद्र ले लोगन मन ला कम कीमत म जेनेरिक दवाई मिलत हवे और समाज के सबो वर्ग के लोगन मन ह ए योजना के लाभ ला लेवत हे। ग्राहक मन के कहना हवे कि केंद्र में ये बाजार के खुल जाए ले दवाई ह बड़ महंगा रहिस, जौन ह अब हमन ला ए योजना के माध्यम ले सस्ता दर म और गुणवत्ता वाला दवाई ला भारत सरकार ह उपलब्ध करावत हे।
अब मैं जन औषधि से ही दवाई खरीदता हूँ, क्योंकि मैं एक पढ़ा लिखा व्यक्ति हूँ और मुझे पूरा विश्वास है भारत शासन के ऊपर कि उसने पूरी क्वालिटी कंट्रोल से यहाँ पर औषधि मिलती है और बाज़ार के रेट से अ, दस गुना कम रेट में मिलता है यहाँ पे, इसलिए मैं यहाँ से ख़रीदता हूँ।
मार्केट और यहाँ में काफ़ी अंतर है <clears throat> और मेडिसिन्स अच्छी हैं। मैं तो यहाँ सात आठ साल से ले रहा हूँ और लोगों को बताता भी हूँ कि जो भी दवाई उनकी उनको आवश्यकता है तो पहले यहाँ पता करें और उनकी ओर से मैं खुद पता करता हूँ। यहाँ संबंधित को भेजता हूँ तो बता देते हैं कि उपलब्ध है तो ये रेट में है या नहीं है। तो मार्केट में जो मेडिसिन्स अवेलेबल है और यहाँ जो है तो दोनों आइटम अच्छे हैं, उपयोगी, यूज़फुल है और रेट बहुत अंतर है।
जनौषधि केंद्र के प्रभारी प्रकाश कश्यप के कहना हवे कि ओखर यहाँ सब्बो प्रकार के जरूरी दवा ह कम कीमत में उपलब्ध हवे और यहाँ ले रोजे 40 ले 50 मरीज मन ह दवा रोजे खरीदाथे।
है। इसमें लगभग प्रतिदिन 40-50 मरीज, अ, दवाई क्रय करते हैं। इसमें लगभग, उम, प्रति माह 40,000 से 50,000 का लगभग एवरेज है। यह विगत 5-6 वर्ष से संचालित है। इसमें बहुत लोग को, अ, राहत मिलता है मरीजों को।
आप मन ला बता दें कि प्रधानमंत्री जन औषधि योजना की शुरुआत ह बछर 2015 में होए रहिस। एखर तहत म जगह जगह म जन औषधि केंद्र बनाए गे हवे, जिहां मरीज मन ला सस्ता दर म दवाई ला उपलब्ध करवाए जाथे। छत्तीसगढ़ ह एक ठन नवा बड़े उपलब्धि में शामिल होवइया है। एशिया के सबले बड़े समुद्री फासिल पार्क ह छत्तीसगढ़ के कोरिया जिला के मनेन्द्रगढ़ शहर में बनही। ये पार्क में 25 करोड़ बछर जुन्ना समुद्री फॉसिल के समृद्धि संग्रह के खोज ला संरक्षित करे जाही और ये पार्क के निर्माण ला कोरिया जिला के प्रमुख हसदेव नदी के आमा खेरवा में करे जाथे। कोरिया जिला के मनेन्द्रगढ़ के फासिल पार्क ला एशिया के सबले बड़े फासिल पार्क के रूप में विकसित करे जात हवे। ये ऐतिहासिक विरासत ला विश्व मानक में संरक्षित करवाए के पहल ला अपर मुख्य प्रधान संरक्षक अरुण पांडे हा करे रहिन हे, जेखर बाद ले जियो हेरिटेज के रूप में एला विकसित करे जाथे, जौन हा मनेन्द्रगढ़ स्थित आमा खेरवा नामक जगह हसदो और हसिया नदी के संगम के तट में बसे हवे। शोध करैया बीरबल साहसी पैलियोबॉटनी इंस्टीट्यूट के वरिष्ठ वैज्ञानिक हा हसदो नदिया के ही तीर में 3 किलोमीटर के दूरिया में ही बहुमूल्य फॉसिल के खोज ला करे हवे और क्षेत्र में वन विभाग ला संरक्षित करे के सुझाव दे गे हवे। उहें Birbal Sahni palaeobotany institute of Lucknow के वरिष्ठ वैज्ञानिक डॉक्टर सुरेश पिल्लई हा बताइन हवे कि ये विरासत ला संरक्षित करना बहुते जरूरी हवे। ये दुर्लभ धरोहर ला सहेजे बर लोगन मन ला ये विषय में शोध करैया विद्यार्थी मन ला बड़ मदद मिलही।
जो फॉ-, मरीन फॉसिल पार्क हो कैसे हम और आगे बढ़ाएं का, काम जो होगा, तो उसमें हम लोगों ने नया साइनेजेस लगाने का, उसका एंट्री पॉइंट, उनका पाथवे कैसे बनेगा, उसके बाद लोगों को कैसे इसके लिए दिखाने के लिए लोगों तक कैसे इस बात को पहुंचाएं, इस बात को लेकर चर्चा हुई है। क्योंकि यहाँ के मनेंद्रगढ़ के बहुत से लोगों को इसके बारे में कोई पता नहीं है। तो इस सिलसिले में हम लोग का मीटिंग डीएफओ साहब से हुआ, एक प्रेजेंटेशन दिया गया है डीएफओ साहब को इस सिलसिले में। उसके बाद हम लोग इसको आगे और बढ़ाने की सोच रहे हैं।
अउ उहें एकरे संबंध में रायपुर के अपर मुख्य वन संरक्षक अरुण पांडे ह दूरदर्शन समाचार ले गोठबात में बताइन हवे कि नवा फॉसिल बेड्स के खोज करे ले और एला संरक्षित करे बर कार्य योजना बनाए जात हवे।
ज्ञात है कि जो हसदेव नदी के किनारे जो फॉसिल बेड्स हैं उनको 1982 में ही जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने नेशनल जियोलॉजिकल मॉन्यूमेंट घोषित किया था। तब से यहाँ के जो स्थानीय लोग हैं वो भी लगातार प्रयास करते रहे हैं और इस क्रम में बायोडायवर्सिटी बोर्ड के द्वारा पहल की गई और Birbal Sahni institute of paleo science Lucknow और geological survey of India Calcutta और रायपुर के वैज्ञानिकों को बुलाया गया है। डॉक्टर बोधनकर भी हैं जो कि जियोलॉजी रविशंकर यूनिवर्सिटी के एचओडी हैं। तो यहाँ पर एक तो नए फॉसिल बेड्स की खोज की जा रही है और जिन पत्थरों में फॉसिल्स हैं उनको संरक्षित रखने के लिए एक एक्शन प्लान इसका बनाया जा रहा है।
अब आप ला बता दें कि हाल ही में शोध करैया Birbal Sahni palaeobotany institute of Lucknow के वरिष्ठ वैज्ञानिक ह हसदो नदिया के तट में ही फॉसिल पार्क ले लगभग तीन किलोमीटर दूरिहा में नवा फॉसिल होए के प्रमाण पाए हवे, जौन ला संरक्षित करना है। त संगवारी हो, कोरोना हा एक घाव अउ बाढ़त हवे, जौन ला लेके नवा बछर में हमन ला अउ ज्यादा सतर्क रहना है, मास्क ला लगाना है और एहतियात बरतना है और ये नवा बछर के आनंद लेना है। त संगी हो, औ मिलबो इही इतवार के इही बेरा मा एक ठन नवा अंक लेके। बबीता मार्कंडेला दो विदा, जय जोहार।